Hello students, welcome back to my channel with another video of class 8 chapter 1 resources. तो आज इस चैप्टर में मैं आपको बताने वाला हूँ कि Resources चैप्टर जो है ये किस चीज़ को समझाने की कोशिश कर रहा है और हमारे लाइफ में Resources की क्या अहमियत है। सबसे पहले शुरू करते हैं इस वर्ड Resources से। तो Resources जो शब्द है, इस शब्द का मतलब होता है संसाधन, यानी ऐसी चीज़ें जो हमारे ज़रूरतों को पूरा करें उसे ही हम Resources कह सकते हैं। तो इस चैप्टर में देखिए बोल रहा है कि मोना और राजू अपनी अम्मा की मदद कर रहे हैं घर को साफ़ करने में। तो जगह जगह पे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बिखरी पड़ी, जैसे कि कहीं पे कपड़े बिखरे पड़े हैं, कहीं पर बर्तन बिखरे पड़े हैं, कहीं पर अनाज बिखरा पड़ा है। तो अलग अलग चीज़ें कमरे में हैं। तो दादी माँ ये कहती है कि ये सारी चीज़ें हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन इसकी ज़रूरत क्या है? तो Resources जैसे कि मैंने बताया कि वो हमारी हर ज़रूरतों को पूरा करता है, यानी कि अगर Resources ना हो तो हमारे जीवन में कोई भी ऐशो आराम की चीज़ें या लग्जरी लाइफ हम लोग स्पेंड या कह सकते हैं कि एक हैप्पी लाइफ हम लोग स्पेंड नहीं कर सकते। जैसे आपको गर्मी लगती है, आप बटन दबाते ही पंखा खोल लेते हैं, क्यों? क्योंकि ये एक resource है। लेकिन ये resource कब बना? जब आपको इस चीज़ की ज़रूरत पड़ी। That mean if you don't utilize the need of resource, तब तक आप उसको अपनी ज़रूरत के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इंसान को सबसे पहले ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि इंसान ने ही क्या किया है, Resources को बनाया। यानी नेचर में हर जगह हमारे पास सारी चीज़ें मौजूद है, कहीं पानी है, कहीं बिजली है, कहीं rickshaw है, वेजिटेबल्स है, सब कुछ है ना। लेकिन कब हमने उसका इस्तेमाल लिया? जब हमें उसकी ज़रूरत पड़ी। So human with their knowledge, skills, idea, innovations, हर एक चीज़ की मदद से इंसान अपनी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ों को ट्रांसफॉर्म करता है एज ए resource में। ठीक है, समझ में आ गया आपको? So everything has a value. If we don't value anything then in our life that doesn't have any importance.
Which are present in us. Okay, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
So we should use और we should have to value the things which
देखिए यहाँ क्या कह रहा है, value means worth. Value क्या है? वर्थ, की उसका एक कीमत है। जैसे बहुत सारी चीज़ों की कुछ वैल्यू है, बहुत सारी चीज़ों की वैल्यू नहीं है। मान लीजिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जब आप अपने बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो उस समय आपको स्टोन्स की ज़रूरत है, तब आपके लिए वो स्टोन्स क्या है, एक वैल्यूएबल प्रोडक्ट है। वरना जब आप किसी नदी में जाएंगे और वहाँ पर आपको पत्थर गिरे हुए मिलेंगे, लेकिन फिर भी उन Resources का कोई भी वैल्यू यानी उन स्टोन्स का कुछ भी वैल्यू आपको नहीं लगेगा। तो हम अपनी ज़रूरतों के हिसाब से ही चीज़ों को क्लासीफाई करते हैं। ठीक है, that is the value.
तो क्या बोल रहा है यहाँ पे देखिए, यहाँ बोल रहा है कि some resources can become economically valuable with time. कुछ Resources ऐसे होते हैं जो समय के साथ साथ वैल्यूएबल बन जाते हैं, यानी हो सकता है वो पहले उतने वैल्यूएबल ना हो लेकिन बाद में जाके। यही मान लीजिए कि शुरुआती दिनों में जब बाइक का आविष्कार हुआ था तो लोगों को यही लगता था कि बाइक तो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये तेल जो है इसका क्या है, ये तो आराम से मिलेगा। लेकिन समय के साथ साथ जब बाइक में देखा गया कि अरे पेट्रोल तो ख़त्म होता जा रहा है, तब लोगों को उसका ज़रूरत पड़ा कि मुझे ऐसी बाइक बनानी है जिसमें माइलेज अच्छा मिले, जिससे कि मैं कम तेल में लंबी दूरी तय कर सकूँ, है ना। तो ये कैसे हुआ, एक ही दिन में हो गया? नहीं, इसके लिए क्या हुआ, टाइम लगा और टेक्नोलॉजी लगा। So time and technology are the two important factor that can change substance into resources. यानी समय और आधुनिकता, ये दो प्रमुख चीज़ें हैं जिससे कि हम किसी भी चीज़ को एक रिसोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए एक पेड़ जो आपके आसपास हमेशा से मौजूद था, लेकिन जब तक आपने उसकी लकड़ी को काट के उससे बेड या सोफ़ा या किसी फर्नीचर में कन्वर्ट नहीं किया, किसकी मदद से? With help of a technology and with the time आपने उस चीज़ को सीखा। वरना उस पेड़ का इम्पोर्टेंस या वैल्यू आपके लिए बस क्या था, एक नाम मात्र थी जो आपको फल देती है, जो आपको ऑक्सीजन देती है और कुछ नहीं, है ना। तो समय और टेक्नोलॉजी ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ है जो किसी भी चीज़ को रिसोर्स बनने में कन्वर्ट करती है और ये दोनों ही इंसान की ज़रूरतों से जुड़ा हुआ है। लेकिन इस दुनिया में जो सबसे बड़ा रिसोर्स है वो है हम इंसान खुद, ठीक है। तो हम इंसान खुद एक बहुत ही बड़े Resources है। क्यों? क्योंकि हम अपने आइडियाज़, अपने नॉलेज, अपने inventions और अपनी डिस्कवरीज को लेकर नए नए Resourses को बनाते हैं और कोशिश करते हैं कि नए खोज निकालें। जैसे कि जब आग की खोज हुई तब हमें उसकी ज़रूरतों को पता नहीं था, लेकिन बाद में समय के साथ साथ क्या हुआ, हमने कुकिंग प्रैक्टिस करना शुरू कर लिया। व्हील का जब इन्वेंशन हुआ तब हमें पता नहीं था कि उस व्हील का आविष्कार करके हम आगे क्या कर सकते हैं। पहले तो बैलगाड़ी बनी, लेकिन आज देखिए कितनी ज़्यादा तेज़ी से बुलेट ट्रेन या एयरवेज में ये व्हील्स का आविष्कार एक बहुत ही बड़ी क्रांति लेकर आ गया, ठीक है। तो time and technology are the two important factors of it. समझ में आया आपको? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे टाइप ऑफ Resources, ठीक है। देखिए ये जो चैप्टर है ना ये बहुत ही आसान है और ये आपके क्लास नाइन और टेन में भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, इसीलिए इसको ध्यान से समझिए और अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। देखिए तो अगर बोल रहा है टाइप ऑफ resources, तो हम इसे तीन पार्ट में क्लासीफाई कर सकते हैं, natural resources, human made resources and human resources. तो इसको पढ़ना या समझना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन आपको इस चीज़ को बहुत ही सरलता से लेना होगा, ठीक है। देखिए नेचुरल Resources आपने पढ़ा ही था। नेचुरल Resources क्या है? बायोटिक एंड एबायोटिक आपने तो पढ़ा ही था ना, है ना, पहले भी आपने पढ़ा है। तो नेचुरल Resources वो है जो कि नेचर ने बनाए, उसमें ह्यूमन का कोई भी नीड या ह्यूमन ने उसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं किया, वो जैसे थे हमने उसको वैसे ही इस्तेमाल किया। उन Resources को कहते हैं नेचुरल Resources, जैसे कि नदी, लेक, पर्वत। हमें इन चीज़ों को बदलने की ज़रूरत नहीं है, ये तब भी जितनी ज़रूरतमंद थी आज भी उतनी ही ज़रूरतमंद है, ठीक है। तो देखिए नेचुरल Resources में हम इसको दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। First is the renewable and second is the non renewable. एक झटके में इसको समझेंगे बहुत ही आसान टर्म्स में। रिन्यूएबल Resources वो है जो बहुत ही जल्दी रिन्यूड या रिप्लेनिश हो जाती है, यानी एक बार इस्तेमाल करते हैं अगर वो ख़त्म हो जाए तो उसको बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता, वो फटाफट तैयार हो जाते हैं। जैसे कि Water या सनलाइट। आप जितना भी Water यूज़ कीजिए लेकिन उसका अमाउंट कभी भी पृथ्वी में कम नहीं होगा। आप जितनी भी सनलाइट यूज़ कीजिए लेकिन उसका अमाउंट कभी भी पृथ्वी में कम नहीं होगा, चाहे आप जितना भी इस्तेमाल कर ले। और इनकी क्वांटिटी है अनलिमिटेड, ठीक है, और हमारे इस्तेमाल से इसमें कोई भी असर नहीं पड़ता है। Okay, so this is the renewable resources. और इसी के जस्ट ऑपोजिट में क्या आता है, नॉन रिन्यूएबल Resources. ये वो Resources है जिनका स्टॉक बहुत ही लिमिटेड है, यानी अगर आप इसे एक बार इस्तेमाल कर लें तो ये ख़त्म हो जाएगा और हो सकता है इसको बनने में दोबारा हज़ारों साल लग जाए, ठीक है। इसे हम कहते हैं non renewable resources. These are the two broad categories under the natural resources. Clear है यहाँ तक आपका? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए बोल रहा है ये एक आपका एक्सरसाइज क्वेश्चन से रिलेट करता है। देखिए ये आपका एक्सरसाइज क्वेश्चन से रिलेट करता है कि the distribution of natural resources depend upon number of physical factor, जैसे कि टेरेन, क्लाइमेट एंड एल्टीट्यूड। इसीलिए the distribution of resources is unequal because this factors differ so much over the earth. यानी पृथ्वी में हर जगह पे एक ही रूप में या एक ही मात्रा में Resources नहीं मिलते। क्यों? क्योंकि वहाँ का टेरेन यानी वहाँ का लैंडफॉर्म डिफरेंट है, वहाँ का क्लाइमेट डिफरेंट है, वहाँ की ऊंचाई यानी एल्टीट्यूड डिफरेंट है। इसी वजह से पृथ्वी में विभिन्न जगहों पे विभिन्न प्रकार के Resources मिलते हैं। या ऐसा भी कह सकते हैं कि एक देश में हर एक प्रकार का मिनरल्स यानी कि खनिज नहीं मिल सकता। किसी में डायमंड मिलता है तो किसी में गोल्ड मिलता है। हाँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि किसी देश में ऐसा है कि डायमंड है गोल्ड ना मिले, मिल सकता है, मगर उसकी क्वांटिटी में डिफरेंस आएगा। That is the main question. Okay, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जो है ह्यूमन मेड Resourses. तो ह्यूमन मेड Resourses से क्या समझते हैं?
बहुत ही आसान है, जिसे इंसान ने बनाया। तो इंसान अपनी ज़रूरतों के हिसाब से चीज़ों को बनाता है जिससे कि उसका लाइफ और भी ज़्यादा कंफर्टेबल बन जाए। जैसे अगर रेलवे लाइन की वजह से ज़्यादा समय ज़ाया हो रहा है उसके रास्ते में, तो उसने उसके ऊपर से एक ब्रिज बना दिया for his own satisfaction. That is the human made resources. Clear? Okay, next and the last topic is the human resources, यानी कि इंसान खुद एक resource है। जैसे कि मैंने बताया, people can make the best use of nature to create more resources, कि इंसान प्रकृति का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करता है ताकि अपने knowledge, अपने स्किल और टेक्नोलॉजी के दम पे वो क्या कर सकता है, अपनी ज़रूरतों को पूरा करते हुए हर एक चीज़ को अपने हिसाब से कन्वर्ट कर सकता है। That's why human is the most important resource among the all. But one thing which is very important, that education और हेल्थ, ये दो चीज़ें बहुत ही ज़रूरी है। अगर एक इंसान हेल्दी ना हो, एडुकेटेड ना हो, तो फिर वो देश के लिए कभी भी एक इम्पॉर्टेंट resource नहीं बन सकता। मैं मान लेता हूँ एक पर्सन जो क्लास थ्री, फोर या फाइव तक ही पढ़ा हुआ है, ठीक है, लेकिन वो हेल्दी है, then वो मेहनत करके भी अपने देश के लिए कंट्रीब्यूट कर सकता है या अपने फैमिली के लिए कंट्रीब्यूट कर सकता है। मगर एक पर्सन जो ज़्यादा पढ़ा लिखा भी ना हो और ज़्यादा हेल्दी भी ना हो, तो उससे क्या होगा, वो अपना गुजर बसर तो कर लेगा, लेकिन फिर भी उसे काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए हमें क्या ज़रूरत है, हमें ज़रूरत है इम्प्रूव करने का quality of people skills. So human resource development इसी को कहते हैं कि लोगों की स्किल और क्वालिटी को बढ़ावा देना ताकि वो किसी भी Resources को और भी ज़्यादा वे में यूज़ करने के हिसाब से बना सके। That is the human resource development. Clear? Okay, moving to the next topic and the last topic, that is the conserving resources. देखिए, अभी आप इस बारे में जानते हैं और आपने इस बारे में सुना भी होगा कि हम जो इंसान है ना, वो बहुत लालची हैं। हम क्या करते हैं, अपनी ज़रूरतों के हिसाब से नहीं बल्कि लालच के दम पे ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऐसा हो सकता है कि कभी कि कभी ऐसा दिन आए कि Resources पूरी तरीके से इस पृथ्वी से ख़त्म हो जाए। इसीलिए ज़रूरी ये है कि हम Resources को केयरफुली यूज़ करें और उनको समय दें ताकि वो फिर से तैयार हो सके। इसी को रिसोर्स कंजर्वेशन कहते हैं। और Resources को एक बैलेंस वे में यूज़ करना ताकि हम आज अपनी ज़रूरतों के लिए तो उसे इस्तेमाल कर रहे हैं और कल जाकर हमारी आने वाली पीढ़ी भी उसका इस्तेमाल कर सके, उसे हम कहते हैं sustainable development. Okay, sustainable development क्या है? Resources का इस तरह से इस्तेमाल करना कि आज हम भी उसे इस्तेमाल कर सकें और कल आने वाली पीढ़ी भी उसका इस्तेमाल कर सके, उसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर में सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, तो इसे प्लीज़ आप लोग पढ़ना, ठीक है। तो चलिए थोड़ा बहुत क्वेश्चन आंसर भी डिस्कस कर देता हूँ, अगर आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा तो, कि why are resource distributed unequally over the earth surface. ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे डिस्कस किया कि अर्थ सरफेस में Resources अनइक्वली इसलिए डिस्ट्रीब्यूट है क्योंकि टेरेन डिफरेंट है, क्लाइमेट डिफरेंट है, एल्टीट्यूड डिफरेंट है, इसी वजह से हर जगह पे एक समान चीज़ें नहीं मिलती। Resource कंजर्वेशन क्या है? चीज़ों को एक राइट वे में यूज़ करना और उसको समय देना, वो फिर से तैयार हो सके, that is called the resource conservation. Okay, next है why are human resource important. Human resource important इसलिए है क्योंकि ह्यूमन नेचर का बेस्ट यूज़ जानता है, वो अपनी ज़रूरतों के हिसाब से चीज़ों को ट्रांसफॉर्म कर लेता है और अपनी हर ज़रूरतों को पूरा कर सकता है, इसीलिए ह्यूमन resource इंपॉर्टेंट है। And the last one, what is the sustainable development? That means balancing the need of resources and give them time to get renewed so our future generation can also access to it, that is called the sustainable development. और इसी के साथ आपका चैप्टर खत्म होता है। Thanks for watching, and if you like my video then don't forget to give a like and don't forget to subscribe my channel. Wait till my next video will come. Okay, thank you. Have a good day.